और हमारे साथ हैं यहाँ के प्रशिक्षित प्रबंधक श्री कौशिक चटर्जी जी, जिनसे हम बातचीत करेंगे और जानेंगे कि अरहर की फसल की हमारे किसान भाई किस प्रकार से देखभाल कर सकते हैं।
जब अरहर के पौधे जन्म जाते हैं तो जन्म से लेकर के पहले तीस और चालीस दिन तक जो है इसको जंगल का काफ़ी इसको इससे मुकाबला करना पड़ता है अरहर की फसल को। उस समय क्या होता है कि जो खरपतवार है वो अरहर पे हावी हो जाती है। तो किसान भाई इस बात का ख्याल रखें कि अगर वो एकल फसल ले रहे हैं अरहर का तो उचित समय में बुआई के बाद या बुआई बुआई के समय आप या बुआई के 20 दिन बाद उचित आपको खरपतवार नाशी का उपयोग करें। हमारे लिए अरहर के लिए जो इस क्षेत्र के लिए खरपतवार नाशी है वो आपको अगर अगर बुआई कर दिए हैं और बुआई के समय आप खरपतवार नाशी नहीं डाल सके हैं तो इमाज़ेथापायर बोल करके एक नया खरपतवार नाशी है जो कि बुआई के 20 दिन के बाद भी किसान अपने खेतों में प्रयोग कर सकते हैं। इसकी जो दर है खेत में प्रयोग करने की 750 एम एल जो है प्रति हेक्टेयर की दर से इसको दिया जाता है, एक हेक्टेयर में 750 एम एल। पेंडाईमिथालिन जैसे कि खरपतवार नाशी का प्रयोग करते हैं तो वो ठीक आपको बुआई के पहले अंतिम जुताई जो करते हैं खेतों में उस समय उसका प्रयोग कर दे ताकि खरपतवार ना जो जिसके बीज है वो जन्म नहीं पाएंगे। अब इसके बाद दूसरी इम्पोर्टेंट और उपयुक्त दशा जो खेतों में आती है वो है आपको आपको इस पानी की व्यवस्था। खेतों किसान भाई ये बात ख्याल रखें कि जहाँ भी आप अरहर लगाए हैं वहाँ किसी प्रकार का पानी का जमाव नहीं होना चाहिए। जमाव होगा तो अरहर में बीमारियाँ आ सकती है, उसमें कीड़े भी लग सकते हैं। तो कोशिश करें कि उस जिस खेत में आप अरहर लगाए हैं उस खेत में पानी की निकासी की व्यवस्था बहुत अच्छी हो। में सबसे जो दुश्वार बीमारी है वो है विल्टिंग की, जो झुलसा है। उसमें ऐसा है कि अरहर में विल्टिंग की बीमारी उस दशा में ज़्यादा हो जाती है अरहर की फसल में अगर हम बीज को शोधित करके नहीं अगर बुआई किए हैं। और दूसरी बात, अगर उस खेत में पानी की निकासी अगर अच्छी नहीं है और पानी बरसात के बाद जमता हो तो इस दशा में अरहर काफ़ी उसमें एग्रेसिव हो जाता है। वो विल्टिंग, विल्ट के जो आपको फुफंदनाशी है, फुफंद है जो काफ़ी एग्रेसिव हो जाता है और काफ़ी जो है आपको मृत्यु हो जाती है पौधों की। तो इस बात का ख्याल रखें कि अरहर में विल्टिंग के अगर जो प्रोन खेत है उसमें जो है पानी की निकासी अच्छी हो और आपको लगे कि ऐसा हो रहा है तो विल्टिंग में घटनाएं हो रही है खेतों में, तो आप जो है आप एक सिस्टमिक फंजीसाइड जैसे कि Carbendazim fifty W P wettable powder होती है, उसकी जो है दो ग्राम एक लीटर पानी में घोल करके उसकी तुरंत आप छिड़काव कर दें तो कुछ हद तक जो है ये विल्टिंग की समस्या से निजात हो जाती है। और दूसरे अरहर की कीट जो है शुरुआती दौर पे तो लगते नहीं हैं, लेकिन अरहर के जब फूल आने लगते हैं, अंतिम दौर जब अरहर के पौधों में होता है, तब उसमें आपको पत्ते खाने वाले कीड़े और तने को छेद करने वाले कीड़े और उसकी फली जो होता है उसको छेद करने वाले कीड़े जो है इसका प्रकोप बढ़ता है। इस दशा में आप जो है कुछ नीम अगर शुरुआती दशा में ये अगर कीड़े लगे हैं तो नीम आधारित आप कीटनाशी का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि नीमबिन और नीमासिन बोल के अलग अलग कंपनियां की आती है, वो जो है 25 से 30 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल करके इसके अरहर के खेत पे छिड़काव कर दे फूल आने की अवस्था में। और उस पर भी अगर ये निजात नहीं होता है कीड़ों से तो आपको जो है इमिडाक्लोप्रिड और इस जैसे आपको कुछ कुछ कीटनाशी है जो कि आपको फली छेदक में आप फली छेदक की अवस्था में आप अगर अरहर में छिड़काव करते हैं, वो आधा मिली मिलीलीटर प्रति लीटर पानी घोल बना करके उसकी छिड़काव कर देते हैं, एक से दो छिड़काव करते हैं अरहर के खेतों में, तो आपको फली छेदक और उसके उस जैसे कीटों का कीटों से अरहर के फसलों को निजात मिल जाता है।